Hello everyone, welcome back to my channel. You are watching be logical be natural. आज इस वीडियो में हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो हमेशा समर सीज़न में यानी कि गर्मियों में हमें उसकी प्रॉब्लम होती है। अदरवाइज़ कईयों के ये विंटर सीज़न में भी रहती है और कईयों के ये परमानेंट ही निशान पड़ जाते हैं। तो आज मैं बात करूँगी हमारे जो नेक पे ऐसे मैल सी जम जाती है उसके बारे में बात करेंगे कि उसे हम कैसे इजी हटा सकते हैं घर पे होम रेमेडी करके। बिल्कुल ही इजी स्टेप्स हैं, आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आप वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि वो भी इस वीडियो का बेनिफिट्स ले सकें। गर्मियों के सीज़न में बिजी लाइफस्टाइल होने के कारण या ऐसे भी हमारी जो गर्दन पे है वो हम इतना ध्यान नहीं दे पाते हैं तो हमारी गर्दन जो है वो काली हो जाती है, यानी कि वहाँ पे निशान पड़ जाते हैं। मैल जमने के कारण वहाँ पे वो इजी से रिमूव नहीं होती है। तो आज मैं आपके साथ होम रेमेडी शेयर करूँगी जिसे आप डेली थोड़ा थोड़ा यूज़ करके अपने जो नेक पे जो आपकी गर्दन पे जो मैल जमी हुई होती है वो इजी से आप उसे रिमूव कर सकते हो। इसी के साथ ही मेरे चैनल पे और भी skin care, hair care routine की वीडियोस पड़ी हुई हैं बिल्कुल होम रेमेडी के साथ, आप उसे भी चेकआउट कर सकते हो। ऊपर आई बटन पे मैं आपको वीडियो का लिंक दे दूंगी, आप वहां पे भी क्लिक करके चेक कर सकते हो वीडियो को, और एंड स्क्रीन पे भी जो आपको वीडियो शो होती हैं आप उसे भी देख सकते हो। तो आप इसे अपने फ्रेंड सर्कल में भी ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस वीडियो का बेनिफिट मिल सके। इस रेमेडी को तैयार करने के लिए आपको कोई भी ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको सिर्फ दो चीज़ों से ही बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा और वो दो चीज़ें आपके घर पे ही होंगी। सबसे पहले आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि मैं पोटैटो के बारे में बात करूँगी। पोटैटो के जूस को आपको निकालना है, पहले आपको इसे कट कर लेना है। आप आधे से एक पोटैटो का यूज़ कर सकते हो, उसमें से काफ़ी जूस निकल आता है। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से देख लीजिए कि आपको कितना तैयार करना है। और आपको पोटैटो के जूस को उतना ही आप बनाइए जितना आप एक दिन में यूज़ कर सकें। Then अगली बार जब आप नेक्स्ट डे आप यूज़ करेंगे तो आप न्यू जो है पोटैटो से उसे क्रश करके then आपका आप जो है उसका जूस निकाल के यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो जूस है वो अपना कलर चेंज कर देता है। अगर आप एक दिन का बनाया हुआ जूस नेक्स्ट डे भी यूज़ करेंगे तो वो जूस जो है वो काला पड़ना पड़ने लगता है। तो इस इस वजह से आप डेली ही थोड़ा थोड़ा करके आधा पोटैटो आप यूज़ कर लीजिए। Then उसके जो जूस है उसे अच्छी तरह से निकाल लीजिए। एक से दो चम्मच अगर आप नो डेली यूज़ करना है तो आप दो से तीन चम्मच तक आप इसका यूज़ कर सकते हो।
आपको पोटैटो को छील के आधा लेके उसे क्रश करके देन आपको उसका जो है जूस निकाल लेना है। इसके साथ ही आपको नींबू लेना है, आपको आधा नींबू का रस निकाल लेना है और इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद आपको अपनी नेक पे इसे अप्लाई करना है। 10 से 15 मिनट तक आपको इसे अपने जो गर्दन पे है वो लगा रहने देना है। थोड़ा लगाते वक्त आप थोड़ा सा मसाज भी कर लीजिए। देन आपको इसे डेली यूज़ करना है ताकि इससे जो आपकी जो मैल जमी होती है गर्दन पे वो ईजी से रिमूव हो जाती है। क्योंकि potato juice में और lemon juice में दोनों में ही ब्लीचिंग एजेंट्स होते हैं जो हमारी स्किन को स्किन टोन को निखारने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। जिनकी सेंसिटिव स्किन होती है वो एक बार patch test ज़रूर कर लें, देन ही अपने जो है नेक पे इसे अप्लाई करें। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.